नहेम्याह नामक पुस्तक अध्याए 1-13 अध्याए 1 यरुशलिम के लिए नहेम्याह चिंतित एक हकल्याह के पुत्र नहेम्याह के वचन 20-वे वर्ष के किसलेव नामक महीने में, जब मैं शूशन नामक राजगर में रहता था, दो तब हनानी नामक मेरा एक भाई और यहुदा से आय हुए कई एक पुरुशाय तब मैंने उनसे उन बचे हुए यहुदियों के विशय जो बधुआई से चूट गए थे और यरुशलिम के विशय में पूछा तीन उन्होंने मुझसे कहा जो बचे हुए लोग बधुआई से चूट कर उस प्रांत में रहते हैं वे बड़ी दुर्दशा में पड़े हैं और उनकी निंदा होती है क्योंकि यरुशलिम की शहरपनाह तूटी हुई और उसके फाटक जले हुए हैं चार ये बाते सुनते ही मैं बैटकर रोने लगा और कितने दिन तक विलाप करता और स्वर्ब के परमेश्वर के सम्मुख उक्वास करता और यह कहकर प्रार्थना करता रहा पांच हे स्वर्ब के परमेश्वर यहोवा हे महान और भययोग्य ईश्वर तू जो अपने प्रेम रखने वाले और आग्या मानने वाले के विशय अपनी वाचा पालता और उन पर करुना करता है छे तू कान लगाए और आँखे खोले रहे की जो प्रार्थना मैं तेरा दास समय तेरे दास इस्राइलियों के लिए दिन रात करता रहता हूं उसे तू सुन ले मैं इस्राइलियों के पापों को जो हम लोगों ने तेरे विरुद्ध किये हैं मान लेता हूं मैं और मेरे पिता के घराने दोनों ने पाप किया है साथ हमने तेरे सामने बहुत बुराई की है और जो आग्याएं, विधिया और नियम तुने अपने दास मूसा को दिये थे उनको हमने नहीं माना आठ उस वच्चन की सुधी ले, जो तुने अपने दास मुसा से कहा था, यदि तुम लोग विश्वास खात करो, तो मैं तुमको देश-देश के लोगों में तितर-बितर करूंगा नौ परंतु यदि तुम मेरी और फिरो, और मेरी आग्याएं मानो, और उन पर चलो, तो चाहे तुम में से निकाले हुए लोग आकाश की छोर में भी हों, तो भी मैं उनको वहां से इकर्था करके उस स्थान में पहुँचाऊंगा, जिसे मैंने अपने नाम के निवास के लि अपने उन दासों की प्रार्थना पर, जो तेरे नाम का भय मानना चाहते हैं, कान लगा, और आज अपने दास का काम सफल कर, और उस पुरुष को उस पर दयालू कर, मैं तो राजा का पियाओ था, अध्याए दो, नहेमिया का यरुशलिम प्रस्थान, एक अर्थक्षत रा तब राजा ने मुझसे पूछा, तू तो रोगी नहीं है, फिर तेरा मूह क्यों उतरा है, यह तो मनही की उदासी होगी, तब मैं आत्यंत डर गया, तीन मेंने राजा से कहा, राजा सदा जीवित रहे, जब वह नगर जिसमें मेरे पुर्खाओं की कबरें हैं, उजार पांच, यदि राजा को भाई, और तू अपने दास से प्रसन हो, तो मुझे यहुदा और मेरे पुर्खाओं की कबरों के नगर को भेज, ताकि मैं उसे बनाऊं। के लिए इस आशय की चित्थिया मुझे दी जाएं की जब तक मैं यहुदा को न पहुंचू, तब तक वे मुझे अपने अपने देश में से होकर जाने दे, आठ और सरकारी जंगल के रखवाले आसाप के लिए भी इस आशय की चित्थि मुझे दी जाए ताकि वह मुझे भवन से लगे हुए राजगर की कड़ियों के लिए और शेहरपिनाह के और उस घर के लिए जिसमें मैं जाकर रहूंगा, लकड़ी दे, मेरे परमेश्वर की कृपाद रिष्टी मुझ पर थी, इसलिए राजा ने यह विनती स्वीकार कर ली, नौ तब मैंने महांद के पा अब्याह नामक कर्मचारी जो अम्मोनी था, उन दोनों को बहुत बुरा लगा, ग्यारह जब मैं यरूशलिम पहुँच गया, तब वहां तीन दिन रहा, बारह तब मैं थोड़े पुरुशों को लेकर रात को उठा, मैंने किसी को नहीं बताया कि मेरे परमेश्वर ने यर का फाटक के पास गया, और यरूशलिम की तूटी पड़ी हुई शेहरपना और जले फाटकों को देखा, चौदह तब मैं आगे बढ़कर सोते के फाटक और राजा के कुंट के पास गया, परंतु मेरी सवारी के पशु के लिए आगे जाने को स्थान न था, पंद्रह तब मैंने तब तक न तो यहुदियों को कुछ बताया था और न याजकों और न रईसों और न हाकिमों और न दूसरे काम करने वालों को, सत्रह तब मैंने उनसे कहा, तुम आप देखते हो कि हम कैसी दुरदशा में हैं, कि यरूशलिम उजार पड़ा है और उसके फाटक जले ह हुए हैं, आओ, हम यरूशलिम की शहरपनाह को बनाएं, कि भविश्य में हमारी नामधराई न रहे, 18 फिर मैंने उनको बतलाया, कि मेरे परमेश्वर की कृपाद्रिष्टी मुझ पर कैसी हुई और राजाने मुझ से क्या-क्या बाते कही थी, तब उन्होंने कहा, आओ, ह कर भी, हमें ठर्टों में उढाने लगे, और हमें तुच्छ जानकर कहने लगे, यह तुम क्या काम करते हो, क्या तुम राजा के विरुद्ध बलवा करोगे, 20 तब मैंने उनको उत्तर देकर उनसे कहा, स्वर्प का परमेश्वर हमारा काम सफल करेगा, इसलिए हम उसके दा कमर बांद कर बनाएंगे, परंतु यरुशलेम में तुम्हारा न तो कोई भाग, न हक, और न स्मारक है, अध्याय तीन, यरुशलेम की शेहर पनाह का पुनह निर्मान, एक तब एल्याशीब महायाजक ने अपने भाई याजकों समेत कमर बांद कर भेरफाटक को बनाया, उससे आगे यरीहों के मनुश्यों ने बनाया, और इनसे आगे इम्री के पुत्र जक्कूर ने बनाया, तीन फिर मचली फाटक को हसना के बेटों ने बनाया, उन्होंने उसकी कडियां लगाई और उसके पल्ले, ताले और बैंडे लगाए, चार उनसे आगे मरेमोत ने जो हककोस का पोता और उर्याह का पुत्र था, मरम्मत की, इनसे आगे मशुलाम ने जो मशेजबेल का पोता और बरेक्याह का पुत्र था, मरम्मत की, इससे आगे बाना के पुत्र सादोक ने मरम्मत की, पांच इनसे आगे तकोयों ने मरम्मत की, परंतु उनके रईसों ने ताले और बैंडे लगाए। दस उनसे आगे हरुमप के पुत्र यदायाह ने अपने ही घर के सामने मरममत की और इससे आगे हशबनयाह के पुत्र हत्तूश ने मरममत की। उन्होंने उसको बनाया और उसके ताले बैंडे और पल्ले लगाए और हजार हाथ की शहरपनाह को भी अर्थात कुड़ाफातक तक बनाया। 14. कुड़ाफातक की मरममत रेकाप के पुत्र मलकियाह ने की जो बेथक के रिम के जिले का हाकिम था उसी ने उसको बनाया और उसके ताले बैंडे और पल्ले लगाए। 15. सोताफातक की मरमत कोलहुजे के पुत्र शलूमने की जो मिस्पा के जिले का हाकिम था उसी ने उसको बनाया और पाटा और उसके ताले बैंडे और पल्ले लगाए और उसी ने राजा की बारी के पास के शेला नामक कुंट की शहरपनाह को भी दावदपुर से उतरने वा मरमत की। के पुत्र अजेर ने की जो मिस्पा का हाकिम था। बीस फिर एक और भाग की अर्थात उसी मोड से लिए एलियाशीब महायाजक के घर के घर के द्वार तक की मरम्मत जबबई के पुत्र बारूप ने तन मन से की। 23 उनके बाद बिन्यामीन और हश्यूग ने अपने घर के सामने मरम्मत की और इनके बाद अजर्याह ने जो मासेयाह का पुत्र और अनन्याह का पोता था अपने घर के पास मरम्मत की। इसके बाद परोश के पुत्र पदायाह ने मरम्मत की। 26 न तीन तो उपेल में पूरब की और जल्फाटक के सामने तक और बाहर निकले हुए गुम्मत तक रहते थे। 27 पदायाह के बाद तकोयों ने एक और भाग की मरम्मत की। जो बाहर निकले हुए बड़े गुम्मत के सामने और ओबेल की शेहरपनाह तक है। शेहरपनाह की मरम्मत करने वाले अन्यलोग 28 फिर घुड़ा फाटक के उपर याजकों ने अपने अपने घर के सामने मरम्मत की। 29 इनके बाद इम्मेर के पुत्र सादोक ने अपने घर के सामने मरम्मत की और तब पूरभी फाटक के रखवाले शकन्याह के पुत्र समयाह ने मरम्मत की। तीस इसके बाद शेलिम्याह के पुत्र हनन्याह और सालाप के छठवे पुत्र हानुम ने एक और भाग की मरम्मत की तब बेरैक्याह के पुत्र मशुलाम ने अपनी कोठरी के सामने मरम्मत की 31 उसके बाद मल्कियाह ने जो सुनार था नतिनों और व्यापारियों के स्थान तक ठहराय हुए स्थान के फातक के सामने और कोने के कोठे तक मरम्मत की नहेमयाधवारा विरोधियों का सामना एक जब संबल्लत ने सुना कि यहुदी लोग शहरपनाह को बना रहे हैं तब उसने बुरा माना और बहुत रिस्याकर यहुदियों को ठट्टों में उडाने लगा दो वह अपने भाईयों के और शोम्रोन की सेना के सामने यूँ कहने लगा वे निर्बल यहुदी क्या करना चाहते हैं क्या वे वह काम अपने बल से करेंगे? क्या वे अपना स्थान द्रिर करेंगे? क्या वे यग्य करेंगे? क्या वे आज ही सब काम पूरा कर डालेंगे? चड़े तो वह उनकी बनाई हुई पत्थर की शेहरपनाह को तोड़ देगा। चार है हमारे परमेश्वर, सुनले की हमारा अपमान हो रहा है, और उनका किया हुआ अपमान उनहीं के सिर पर लोटा दे, और उन्हें बधुआई के देश में लुटवा दे। पांच उनका अधर्म तू नर ढाप और न उनका पाप तेरे सम्मुक से मिटाया जाए, क्योंकि उन्होंने तुझे शेहरपनाह बनाने वालों के सामने ख्रोद दिलाया है। पांच उन्होंने बहुत ही बुरा माना, आठ और सभोंने एक मन से गोश्ठी की की जाकर यरुशलेम से लड़ें और उसमें गड़बड़ी डालें। नौ परंतु हम लोगोंने अपने परमेश्वर से प्रार्थना की और उनके डर के मारे उनके विरुद्ध दिन रात के पहरुए ठहरा दिये। दस परंतु यहूदी कहने लगे, धुने वालों का बल घट गया और मिट्टी बहुत पड़ी है, इसलिए शहरपना हमसे नहीं बन सकती। ग्यारह हमारे शत्रू कहने लगे, जब तक हम उनके बीच में न पहुँचे और उन्हें घात करके वह काम बंद न करें, तब तक उनको न कुछ मालूम होगा और न कुछ दिखाई पड़ेगा। बारह फिर जो यहुदी उनके आस पास रहते थे, उन्होंने सब स्थानों से दस बारह आकर, हम लोगों से कहा, तुमको हमारे पास लोट आना चाहिए। पंदरह जब हमारे शत्रूओं ने सुना की यह बात हमको मालूम हो गई है, और परमेश्वर ने उनकी युक्ती निश्वल की है, तब हम सब के सब शेहरपना के पास अपने अपने काम पर लोट गए। सोलह उस दिन से मेरे आधे सेवक तो उस काम में लगे रहे और आधे बर्चियों, तलवारों, धनुशों और जहलमों को धारन किये रहते थे और यहुदा के सारे घराने के पीछे हाकिम रहा करते थे। सत्रह शेहरपना के बनाने वाले और बोज के धोने वाले दोनों भार उठाते थे, अर्थात एक हाथ से काम करते थे और दूसरे हाथ से हतियार पकड़े रहते थे। से नरसिंगा तुम्हें सुनाई दे, उधर ही हमारे पास इकठे हो जाना। हमारा परमेश्वर हमारी ओर से लड़ेगा। 21 हम काम में लगे रहे और उनमें आधे, पौफटने से तारों के निकलने तक बर्चियां लिये रहते थे। 22 फिर उसी समय मेंने लोगों से यह भी कहा, एक-एक मनुष्य अपने दास समेत यरुशलिम के भीतर रात बिताया करें, कि वे रात को तो हमारी रखवाली करें और दिन को काम में लगे रहें। 23 इस प्रकार न तो मैं अपने कपड़े उतारता था, और ना मेरे भाई, ना मेरे सेवक, ना वे पहरुए जो मेरे अनुचर थे, अपने कपड़े उतारते थे, सब कोई पानी के पास भी हथियार लिये हुए जाते थे। अध्याय पांच गरीबों का शोशन एक तब लोग और उनकी स्त्रियों की ओर से उनके भाई यहुदियों के विरुद्ध बड़ी चिल्ला हट मची। दो कुछ तो कहते थे, हम अपने बेटे बेटियों समेद बहुत प्रानी हैं, इसलिए हमें अन्न मिलना चाहिए कि उसे खा कर जीवित रहें। तीन कुछ कहते थे, हम अपने अपने खेतों, दाख की बारियों और घरों को महगी के कारण बंधक रखते हैं कि हमें अन्न मिले। चार फिर कुछ यह कहते थे, हमने राजा केकर के लिए अपने अपने खेतों और दाख की बारियों पर रुपया उधार लिया। पांच परंतु हमारा और हमारे भाईयों का शरीर और हमारे और उनके बच्चे एक ही समान हैं, तो भी हम अपने बेटे बेटियों को दास बनाते हैं, वरन हमारी कोई-कोई बेटी दासी भी हो चुकी है, और हमारा कुछ बस नहीं चलता, क्योंकि हमारे खेत और दाक की बारि तब मैंने उनके विरुद्ध एक बड़ी सभा की आठ और मैंने उनसे कहा, हम लोगों ने तो अपनी शक्ती भर अपने यहुदी भाईयों को जो अन्यजातियों के हाथ बिक गए थे, दाम देकर छुडाया है, फिर क्या तुम अपने भाईयों को बेचोगे, क्या वे हमारे ह बिकेंगे, तब वे चुप रहे और कुछ न कह सके, नौ फिर में कहता गया, जो काम तुम करते हो वह अच्छा नहीं है, क्या तुम को इस कारण हमारे परमेश्वर का भय मानकर चलना न चाहिए कि हमारे शत्रू जो अन्यजाती हैं, वे हमारी नामधराई न करें, दस में अब ही और मेरे भाय और सेवक उनको रुपया और अनाज उधार देते हैं, परन्तु हम इसका ब्याद छोड़ दें। लोगों को यह शपत खिलाई की वे इसी वचन के अनुसार करेंगे। में यहुदा देश में उनका अधिपती ठहराया गया, अर्थात राजा अर्थक्षत्र के बीसमें वर्ष से ले उसके बतीसमें वर्ष तक, बारह वर्ष मैं और मेरे भायों ने अधिपती के हक का भोजन नहीं खाया। 15 परंतु पिछले अधिपती जो मुझ से पहले थे, वे प्रजा पर भार डालते थे, और उनसे रोटी और दाखमधू और इसके साथ 40 शेकेल चांदी लेते थे, वरन उनके सेवक भी प्रजा के उपर अधिकार जताते थे, परंतु मैं ऐसा नहीं करता था, क्योंकि मैं यह हुआ का भाय मानता था, 16 फिर मैं शेहर पनाह के काम में लिपता रहा, और हम लोगों ने कुछ भूमी मोलना ली, और मेरे सबसेवक काम करने के लिए वहां एकठे रहते थे, 17 फिर मेरी मेज पर खाने वाले 150 यहुदी और हाकिम और वे भी थे, जो चारों ओर की अन्यजात थी, दस-दस दिन के बाद भांती-भांती का बहुत दाखमधू भी तयार किया जाता था, तो भी मैंने अधिपती के हक का भोज नहीं लिया, क्योंकि काम का भार प्रजा पर भारी था, 19 ए मेरे परमेश्वर, जो कुछ मैंने इस प्रजा के लिए किया है, उसे तु मेरे हि अध्याय छे, नहेमिया के विरुधश अधियंत्र, एक जब संबल्लत, तोब्याह और अर्भी गेशिम और हमारे अन्य शत्रूओं को यह समाचार मिला, की मैं शेहरपना को बनवा चुका, और यद्यपी उस समय तक भी मैं फाटकों में पल्ले न लगा चुका था, तो भी शेहरपना हमें कोई दरार न रह गई थी, दो तब संबल्लत और गेशिम ने मेरे पास यों कहला भेजा, आ, हम उनों के मैदान के किसी गाव में एक दूसरे से भेंट करें, परंतु वे मेरी हानी करने की इच्छा करते थे, तीन परंतु मैंने उनके पास दूतों से कहला भ और मैंने उनको वैसा ही उत्तर दिया, पांच तब पांचमी बार संबल्लत ने अपने सेवक को खुली हुई चिठी देकर मेरे पास भेजा, छे जिसमियों लिखा था, जाती-जाती के लोगों में यह कहा जाता है, और गेशिम भी यही बात कहता है, कि तुम्हारी और पुशलिम में नभी ठहरा हैं, जो यह कहकर तेरे विशे प्रचार करें, कि यहुदियों में एक राजा है, अब ऐसा ही समाचार राजा को दिया जाएगा, इसलिए अब आ, हम एक साथ सम्मती करें, आठ तब मैंने उसके पास कहला भेजा, जैसा तु कहता है, वैसा तो कु परमेशवर, तु मुझे ही आव दे। मैं नहीं जाने का, बारह फिर मैंने जान लिया कि वह परमेशवर का भेजा नहीं है, परंतु उसने हर बात इशवर का वचन कहकर मेरी इहानी के लिए कही, क्योंकि तोबियाह और संबल्लत ने उसे रुपया दे रखा था, तेरह उन्होंने उसे इस कारण रुपया दे और उनको दोश लगाने का अफसर मिले और वे मेरी नामधराय कर सकें। और बहुत लजजित हुए, क्योंकि उन्होंने जान लिया कि एहकाम हमारे परमेश्वर की ओर से हुआ। 17 उन दिनों में भी यहूदी रईसों और तोबियाह के बीच चित्थी बहुत आया जाया करती थी। 18 क्योंकि वहार्ह के पुत्र शकम्याह का दामाद था और उसके पुत्र यहोहानान ने बेरेक्याह के पुत्र मशुलाम की बेटी से विवाह कर लिया था। इस कारण बहुत से यहूदी उसका पक्ष करने की शपत खाय हुए थे। यरुशलिम का अधिकारी थेहरया क्योंकि यह सच्चा पुरुष और बहुतेरों से अधिक परमेश्वर का भय मानने वाला था। तीन मेंने उनसे कहा, जब तक धूप कड़ी न हो, तब तक यरुशलिम के फाटक न खोले जाएं और जब पहरुए पहरा देते रहें, तब ही फाटक बंद किये जाएं और बेडे लगाए जाएं। फिर यरुशलिम के निवासियों में से तू रखवाले ठहरा जो अपना अपना पहरा अपने अपने घर के सामने दिया करें। चार नगर तो लंबा चोड़ा था, पर अंतु उसमें लोग थोड़े थे और घर नहीं बने थे। लोटने वालों की वनशावली पांच तब मेरे परमेश्वर ने मेरे मन में यह उपजाया की रईसों, हाकिमों और प्रजा के लोगों को इसलिए एकठा करून की वे अपनी अपनी वनशावली के अनुसार गिने जाएं। मुझे पहले पहल यरुशलिम को आए हूँ का वनशावली पत्र मिला और उसमें में नियों लिखा हुआ पाया, छे जिनको बैबिलोन का राजा नबुकद निस्सर बंदी बना करके ले गया था, उनमें से प्रांत के जो लोग बधुआई से चूट कर यरुशलिम और इशू, नहिम्या, अजर्या, राम्या, नहमानी, मौर्दकई, बिल्शान, मिस्पिरेत, बिग्वे, नहुम और बाना के संगाए इस्राइली प्रजा के लोगों की गिंती यह है आठ परोश की संटान दो हजार एकसो बहत्तर, नौ सपत्याह की संटान तीन सो बहत्तर, दसारह की संटान चहसो बावन, ग्यारह पहतमोअप की संटान याने येशु और योवाप की संटान, 2818, 12 हैलाम की संतान 1254, 13 जत्तू की संतान 845, 14 जक्के की संतान 760, 15 बिन्नुई की संतान 648, 16 बेबई की संतान 628, 17 अजगाद की संतान 2322, 18 आदोनीकाम की संतान 666, 19 बिगवे की संतान 2066, 20 आदीन की संतान 6 155-21 हिजकिया की संतान आतेर के वंश में से 98, 22 हाशम की संतान 328, 23 बैसे की संतान 324, 24 हारीप की संतान 112, 25 गिबोन के लोग 95, 26 बैतलहम और नतोपा के मनुष्य 188, 27 अनातोत के मनुष्य 128, 28 बेतजमावत के मनुष्य 42, 29 किर्यत्यारिम, कपीर, और बेरोद के मनुष्य 745, 30 रामा और गेबा के मनुष्य 621, 31 मिकपास के मनुष्य 122, 32 बैतल और एं के मनुष्य 12, 33 दूसरे नबो के मनुष्य 52, 34 दूसरे अलाम की संतान 1254, 35 हरीप की संतान 32, 36 यरीः़ों के लोग 345, 37 लोद हादीद और नो के लोग 721, 38 सना के लोग 3930, 49 फिर याजक अर्थात येश्यू के घराने में से यदायाह की संतान 973, 40 इम्मीर की संतान 1052, 41 पशहूर की संतान 1247, 42 हारीन की संतान 1017 43 फिर लेविय ये थे, होड़वा के वंश में से कदमील की संतान येश्यू की संतान 74 44 फिर गवय ये थे, आसाप की संतान 148 45 फिर द्वारपाल ये थे, शलूम की संतान, आतेर की संतान, तलमोन की संतान, एककूब की संतान, हतीता की संतान, और शोबई की संतान, जो सब मिलाकर 138 हुए 46 फिर नतीन अर्थात सिहा की संतान, हसूपा की संतान, तबबात की संतान, 47 के रोस की संतान, सिहा की संतान, पादोन की संतान, अर्टालीस लबाना की संतान, हगाबा की संतान, शलमे की संतान, उंचास हानान की संतान, गिद्देल की संतान, गहर की संतान, पचास राया की संता रिसीन की संतान, नकोदा की संतान, इक्यावन गज्जाम की संतान, उज्जा की संतान, पासेह की संतान, बावन बेसे की संतान, मुनीम की संतान, नपूशस की संतान, तिरपन बगबुक की संतान, हकूपा की संतान, हरूर की संतान, चावन बसलीत की संतान, महीदा की संतान, हर की संतान, चपन नसील की संतान, और हतीपा की संतान. 57 फिर सुलैमान के दासों की संतान, सोत की संतान, सोपिरेद की संतान, परीदा की संतान, अठावन याला की संतान, दरकोन की संतान, गिदेल की संतान, उनसर्ट शपत्याह की संतान, हतील की संतान, पोकेरेद सवाइम की संत साथन तीन और सुलैमान के दासों की संतान मिलाकर 3092 थे। पायाह की संतान, हककोस की संतान और बरजिल्ले की संतान जिसने गिलादी बरजिल्ले की बेटियों में से एक से विवाह कर लिया और उनी का नाम रख लिया था। पूरी मंडली के लोग मिलाकर 42,360 ठहरे। सरसथ इनको छोड़ उनके साथ 337 दास दासियां और 245 गाने वाले और गाने वालियां थी। अरसथ उनके घोड़े 736, खचर 245, उनक्तर उनक 435 और गदहे 6720 थे। सतर पित्रों के घरानों के कई एक मुख्य पुरुषों ने काम के लिए दान दिया। अधिपती ने तो चंदे में 1000 दरकमों सोना, 54 और 530 याजकों के अंगर खे दिये। 71 और पित्रों के घरानों के कई मुख्य मुख्य पुरुषों ने उस काम के चंदे में 20,000 दरकमों सोना और 2200 माने चांदी दी। 72 शेश प्रजा ने जो दिया, वह 20,000 दरकमों सोना, 2000 माने चांदी और 66 याजकों के अंगर खे हुए। 73 इस प्रकार याजक, लेविय, द्वारपाल, गवये, प्रजा के कुछ लोग और नतीन और सब इस्राइली अपने अपने नगर में बस गए। अध्याय आर्थ जलफाटक के सामने के चौक में इकठे होकर, एजरा शास्त्री से कहा कि मूसा की जो व्यवस्था यहुवा ने इस्राइल को दी थी, उसकी पुस्तक लेया। पुस्तक पर कान लगाए रहे। और जब उसने उसको खोला, तब सब लोग उठ खड़े हुए। चहता बेजरा ने महान परमेश्वर यहोवा को धन्य कहा और सब लोगों ने अपने अपने हाथ उठा कर आमीन, आमीन कहा और सिर जुका कर अपना अपना माथा भूमी पर टेक कर यहोवा को दंदवत किया. साथ येश्व, बानी, शेरेब्या, यामीन, एककूब, शबत, होया, मासेया, कलीता, अजर्या, योजाबाग, हानान और पलाया नामक लेविय, लोगों को व्यवस्था समझाते गए और लोग अपने अपने स्थान पर खड़े रहे. आठ उन्होंने परमेश्वर की व्यवस्था की पुस्तक से पढ़कर अर्थ समझा दिया, और लोगोंने पार्थ को समझ लिया. नौ तब नहीम्या जो अधिपती था, और एज्रा जो याजक और शास्त्री था, और जो लेविय लोगों को समझा रहे थे, उन्होंने सब लोगों से कहा, आज का दिन तुम्हारे परमेश्वर यहोवा के लिए पवित्र है, इसलिए विलाप ना करो और ना रोओ, क्यूं कि आज का दिन हमारे परभू के लिए पवित्र है, और उदास मत रहो, क्यूंकि यहोवा का आनन तुम्हारा द्रिल गड़ है. 11 यो लेवियों ने सब लोगों को यह कहकर चुप करा दिया, चुप रहो, क्यूंकि आज का दिन पवित्र है, और उदास मत रहो. बारह तब सब लोग खाने, पीने, भुजन, सामगरी भीजने और बड़ा आनंद मनाने को चले गए क्योंकि जो वचन उनको समझाए गए थे, उन्हें वे समझ गए थे जोपडियों का पर्व तेरह दूसरे दिन भी समस्त प्रजा के पित्रों के घराने के मुखे-मुखे पुरुष और याजिक और लेवियो लोग, एजरा शास्त्री के पास व्यवस्था के वचन ध्यान से सुनने के लिए इकर्थे हुए चौदा उन्हें व्यवस्था में यह लिखा हुआ मिला कि यहोवा ने मूसा के द्वारा यह आगया दीथी की इस्राइली सात्वे महीने के पर्व के समय जोपडियों में रहा करें पंद्रह और अपने सब नगरों और यरूशलिम में यह सुनाया और प्रचार किया जाए पहार पर जाकर जैतूम, तेलवरिक्ष, मेहदी, खजूर और घने घने वरिक्षों की डालियां ले आकर जोपडियां बनाओ जैसे की लिखा है सोला हता सब लोग बाहर जाकर डालियां ले आए और अपने अपने घर की छट पर और अपने आँगनों में और परमेश्वर के भवन के आँगनों में और जलफातक के चौक में और एफ्रेम के फातक के चौक में जोपडियां बना ली 17 वरंसब मंडली के लोग जितने बधुआई से चूट कर लोट आये थे, जो पड़ियां बना कर उन में रहे नून के पुत्र यहोश्यू के दिनों से लेकर उस दिन तक इसराइलियों ने ऐसा नहीं किया था उस समय बहुत बड़ा आनंद हुआ 18 फिर पहले दिन से अंतिम दिन तक एजरा ने प्रतिदिन परमेश्वर की व्यवस्था की पुस्तक में से पढ़ पढ़ कर सुनाया यूँवे साथ दिन तक पर्व को मानते रहे और आठवे दिन नियम के अनुसार महा सभा हुई अध्याए 9 पाप का अंगीकार एक फिर उसी महीने के 24 वे दिन को इस्राइली उत्वास का ताट पहिने और सिर पर धूल डाले हुए इकठे हो गए दो तब इस्राइल के वंश के लोग सब अन्यजाती लोगों से अलग हो गए और खड़े होकर अपने अपने पापों और अपने पुर्खाओं के अधर्म के कामों को मान लिया तीन तब उन्होंने अपने अपने स्थान पर खड़े होकर दिन के एक पहर तक अपने परमेश्वर यहोवा की व्यवस्था की पुस्तक पढ़ते और एक और पहर अपने पापों को मानते और अपने परमेश्वर यहोवा को दंदवत करते रहे चार येशु, बानी, कद्मील, शबन्या, बुन्नी, शेरेब्या, बानी और कनानी ने लेवियों की सीली पर खड़े होकर उंचे स्वर से अपने परमेश्वर यहोवा की दो हाई दी पांच्विर येशु, कद्मील, बानी, हशबनया, शेरेब्या, हुया, शबन्या और पत्याह नामक लेवियों ने कहा, खड़े हो, अपने परमीश्वर यहोवा को अनादिकाल से अनंतकाल तक धन्य कहो तेरा महिमायुक नाम धन्य कहा जाए, जो सब धन्यवाद और स्तुती से परे है पाप अंगीकार की प्रार्थना शे, तू ही अकेला यहोवा है, स्वर्ग वरन सबसे उंचे स्वर्ग और उसके सब गण, और प्रित्वी और जो कुछ उसमें है, और समुद्र और जो कुछ उसमें है, सभों को तू ही ने बनाया, और सभों की रक्षा तू ही करता है, और स्वर्ग की समस्थ सेना तुझी क दंदवत करती है। द्रिश्टी की और लाल समुद्र के तट पर उनकी दोहाई सुनी। दस फिरोन और उसके सब कर्मचारी वरन उसके देश के सब लोगों को दंद देने के लिए चिन्ह और चमतकार दिखाए। क्योंकि तू जानता था कि वे उनसे धिठाई का व्यवहार करते हैं और तूने अपना ऐसा बड़ा नाम किया जैसा आज तक वरतमान है। ग्यारर तूने उनके आगे समुद्र को ऐसा दो भाग किया कि वे समुद्र के बीच स्थल ही स्थल चल कर पार हो गए और जो उनके पीछे पड़े थे उनको तूने गहिरे स्थानों में ऐसा डाल दिया जैसा पत्थर महाजल राशी में डाला जाए। बारह फिर तूने दिन को बादल के खंभी में होकर और रात को आग के खंभी में होकर उनकी अगुआई की की जिस मार्ग पर उन्हें चलना था उसमें उनको उजियाला मिले। तेरह फिर तूने सीने परवत पर उतर कर आकाश में से उनके साथ बाते की और उनको सीधे नियम, सच्छी व्यवस्था और अच्छी विधियां और आग्याएं दी. 14. उन्हें अपने पवित्र विश्राम दिन का ज्यान दिया और अपने दास मूसा के द्वारा आग्याएं और विधियां और व्यवस्था दी. 15. उनकी भूख मिताने को आकाश से उन्हें भोजन दिया और उनकी प्यास बुझाने को चट्तान में से उनके लिए पानी निकाला और उन्हें आग्यादी की जिस देश को तुम्हें देने की मेने शपत खाई है उसके अधिकारी होने को तुम उसमें जाओ. 16. परंतु उन्होंने और हमारे पुर्खाओं ने अभिमान किया और हठीले बने और तेरी आग्याएं न मानी, सत्रह और आग्या मानने से इंकार किया और जो आश्चर्यकर्म तुने उनके बीच किये थे, उनका स्मरण ना किया, वरन हट करके यहां तक बलवा करने वाले कि एक प्रधान ठहराया की अपने दास्त्व की दशा में लोटें। परंतु तू क्षमा करने वाला अनुग्रहकारी और दयालू, विलम से कोप करने वाला और अतिकरु नामे इश्वर है, तुने उनको न त्यागा। बादल का खंभा उन पर से हटा, और न रात को उज्याला देने वाला और उनका मार्ग दिखाने वाला आग का खंभा। बीस वरन तूने उन्हें समझाने के लिए अपने आत्मा को जो भला है दिया, और अपना मना उन्हें खिलाना न छोड़ा, और उनकी प्यास बुझान को पानी देता रहा। 21 वर्ष तक तू जंगल में उनका ऐसा पालन पोशन करता रहा कि उनको कुछ घटी न हुई, न तो उनके वस्त्र पुराने हुए और न उनके पाउंग में सूजन हुई। 22 फिर तूने राजय राजय और देश-देश के लोगों को उनके वश में कर दिया, और दिशा-दिशा में उनको बांक दिया, यहों वे हेशिबोन के राजा सीहुन और बाशान के राजा ओग दोनों के देशों के अधिकारी हो गए। 23 फिर तूने उनकी संतान को आकाश के तारों के समान बढ़ा कर उन्हें उस देश में पहुचा दिया, जिसके वि देश के लोगों समेत उनको उनके हाथ में कर दिया, कि वे उनसे जो चाहे सो करें। 25 उन्होंने गरवाले नगर और उपजाव भूमी ले ली और सब भांती की अच्छी वस्तूँं से भरे हुए घरों के और खुदे हुए होदों के और दाख और जैतून की बारियों के औ और खाने के फलवाले बहुत से व्रिक्षों के अधिकारी हो गए, वे उसे खाखा कर त्रिप्त हुए और रिष्ट पुष्ट हो गए और तेरी बड़ी भलाई के कारण सुख भोगते रहे। 26 परंतू वे तुझ से फिरकर बलवा करने वाले बन गए और तेरी व्यवस्ता को त्याग दिया और तेरे जो नभी तेरी और उन्हें फेरने के लिए उनको चिताते रहे उनको उन्होंने घात किया और तेरा बहुत तिरसकार किया। 27 इस कारण तुने उनको उनके शत्रूओं के हाथ में कर दिया और उन्होंने उनको संकर्ट में डाल दिया तो भी जब जब वे संकर्ट में पढ़कर तेरी दोहाई देते रहे तब तब तू स्वर्ख से उनकी सुनता रहा और तू जो अतिद्यालू है इसलिए उनके छुड़ाने वाले को भेजता रहा जो उनको शत्रूओं के हाथ से छुड़ाते थे। उनको चुड़ाता उन्तीस और उनको चिताता था कि उनको फिर अपनी व्यवस्था के अधीन कर दे। लोगों के हाथ में कर दिया। 31 तो भी तू ने जो अतिद्यालू है उनका अंत नहीं कर डाला और ना उनको त्याग दिया। क्योंकि तू अनुग्रहकारी और दयालू ईश्वर है। 32 अब हे हमारे परमेश्वर। हे महान पराक्रमी और भयययोग्य ईश्वर। जो अपनी वाचा पालता और करुना करता रहा है। जो बड़ा कश्ट एश्शूर के राजाओं के दिनों से ले आज के दिन तक हमें और हमारे राजाओं। हाकिमों, याजकों, नबियों, पुर्खाओं वरन तेरी समस्त प्रजा को भोगना पड़ा है, वर तेरी द्रिष्टी में थोड़ा न ठहरे। तो भी जो कुछ हम पर बीता है उसके विशे तू तो धर्मी है, तू ने तो सच्चाई से काम किया है, पर अंतू हमने दुश्टा की है। 34. हमारे राजाओं और हाकिमों, याजकों और पुर्खाओं ने न तो तेरी व्यवस्था को माना है और न तेरी आग्याओं और चितनियों की ओर ध्यान दिया है, जिनसे तू ने उनको चिताया था। 35. उन्होंने अपने राज्य में और उस बड़े कल्यान के समय जो तूने उन्हें दिया था और इस लंबे चोड़े और उपजाओ देश में तेरी सेवा नहीं की और न अपने बुरे कामों से पश्चाताप किया। 36. देख, हम आज कल दास हैं, जो देश तूने हमारे पित्रों को दिया था कि उसकी उत्तम उपज खाएं, इसी में हम दास हैं। 37. इसकी उपज से उन राजाओं को जिन्हें तूने हमारे पापों के कारण हमारे उपर ठहराया है, बहुत धन मिलता है, और वे हमारे शरीरों और हमारे पश्चुओं पर अपनी अपनी इच्छा के अनुसार प्रभुता जताते हैं, इसलिए हम बड़े संकट में पढ़े अध्याय दस नौ लेवी ये थे, आजन्या का पुत्र येशु, हिनादाद की संतान में से बिन्नाई और कद्मियल, दस और उनके भाई शबन्या, होया, कलीता, पलाया, हानान, ग्यारह मीका, रहोब, हशब्या, बारह जक्कुर, शेरिब्या, शबन्या, तेरह होया, बानी और बनीन हशुब, 24 हलोहेश, पिल्हा, शोबेक, 25 रहुम, हशबना, माशेया, 26 हया, हानान, आनान, 27 मलूक, हारीम और बाना 28 शेश लोग अर्थात याजिक, लेविय, द्वारपाल, गवये और मंदिर के सेवक, और जितने परमेश्वर की व्यवस्था मानने के लिए देश-देश के लोगों से अलग हुए थे, उन सभूने अपनी स्त्रियों और उन बेटे-बेटियों समेट जो समझने वाले थे, 29 अपने भाई रईसों से मिलकर शपत खाई, कि हम परमेश्वर की उस व्यवस्था पर चलेंगे जो उसके दास मूसा के द्वारा दी गई है, और अपने प्रभु यहोवा की सब आग्याएं, नियम और विदिया मानने में चौक्सी करेंगे, 30 हम न तो अपनी बेटियां इस देश के लोगों को ब्याह देंगे, और न अपने बेटों के लिए उनकी बेटियां ब्याह लेंगे, 31 और जब इस देश के लोग विश्रामदिन को अन्यया और विकाव वस्तुमें बेचने को ले आएंगे, तब हम उनसे न तो और साथमें वर्ष में भूमी पड़ी रहने देंगे और अपने अपने रिंग की वसूली छोड़ देंगे और विश्रम दिनों और नए चांद और नियत परवों के बलिदानों और अन्य पवित्र भेटों और इस्राइल के प्रायश्चित की निमित पापबलियों के लिए अर्थात अपने परमीशवर के भवन के सारे काम के लिए 34. फिर क्या याजक, क्या लेविय, क्या साधारन लोग, हम सब होने इस बात के ठहराने के लिए चित्थियां डाली, कि अपने पित्रों के घरानों के अनुसार प्रतिवर्ष ठहराए हुए समयों पर लकडी की भेंट व्यवस्था में लिखी हुई बात के अनुसार हम अपने परमेश्वर यहोवा की वेदी पर जलाने के लिए अपने परमेश्वर के भवण में लाया करेंगे 35 हम अपनी अपनी भूमी की पहली उपज और सब भाती के व्रिक्षों के पहले फल प्रतिवर्ष यहोवा के भवण में लिआएंगे 36 और व्यवस्था में लिखी हुई बात के अनुसार, अपने अपने पहिलोई बेटों और पश्यों, अर्थात पहिलोई बचछडों और मीमनों को अपने परमेश्वर के भवन में उन याजिकों के पास लाया करेंगे, जो हमारे परमेश्वर के भवन में सेवा तहल करते हैं 37 हम अपना पहला गुंधा हुआ आटा और उठाए हुई भेटे और सब प्रकार के व्रिक्षों के फल और नया दाखमधू और टितका तेल अपने परमेश्वर के भवन की कोट्रियों में याजिकों के पास और अपनी अपनी भूमी की उपज का दश्मान्श लेवियों के पास लाया करेंगे क्योंकि वे लेवियों हैं जो हमारी खेती के सब नगरों में दश्मान्श लेते हैं 38 जब जब लेविय दश्मान्ष ले तब तब उनके संग हारून की संतान का कोई याजक रहा करे और लेविय दश्मान्षों का दश्मान्ष हमारे परमेश्वर के भवन की कोट्रियों में अर्थात भंदार में पहुँचाया करेंगे 49 क्योंकि जिन कोट्रियों में पवित्रिस्थान के पात्र और सेवा तहल करने वाले याजिक और द्वारपाल और गवईये रहते हैं उनमें इस्राइली और लेविय अनाज, नए दाकमधू और टिक के तेल की उठाए हुई भीटे पहुंचाएंगे इस प्रकार हम अपने परमेश्वर के भवन को न छोड़ेंगे एक प्रजा के हाकिम तो यरूशलेम में रहते थे और शेश लोगों ने यह ठहराने के लिए चिठ्थियां डाली कि दस में से एक मनुष्य यरूशलेम में जो पवित्र नगर है बस जाएं और नौ मनुष्य अन्य नगरों में बसें दो जिन्होंने अपनी ही इच्छा से यरूशलेम में वास करना चाहा उन सभों को लोगों ने आशिरवाद दिया तीन उस प्रांथ के मुख्य मुख्य पुरुश जो यरूशलेम में रहते थे वे ये हैं परंतु यहूदा के नगरों में एक-एक मनुष्य अपनी निजभूमी में रहता था अर्थात इस्राइली, याजिक, लेविय, नतीन और सुलेमान के दासों की संतान चार यरूशलेम में तो कुछ यहूदी और बिम्यामीनी रहते थे यहूदियों में से तो यहरेस के वंश का अतायाह जो उज्जयाह का पुत्र था यह जकर्याह का पुत्र, यह मर्याह का पुत्र, यह शपत्याह का पुत्र, यह महलेल का पुत्र था पांच मासियाह जो बारुक का पुत्र था, यह कोलुजे का पुत्र, यह हजाया का पुत्र, यह अदाया का पुत्र, यह योयारीब का पुत्र, यह जकर्याह का पुत्र और यह शिलोई का पुत्र था चेह पेरेस के वंश के जो यरूशलिम में रहते थे वह सब मिलाकर 468 शूरवीर थे साथ बिन्यामीनियों में से सल्लू जो मशुलाम का पुत्र था यह योएद का पुत्र, यह पदायाह का पुत्र, यह कोलायाह का पुत्र, यह मासयाह का पुत्र, यह इतियह का पुत्र, यह यशायाह का पुत्र था. आठ उसके बाद गबबई सल्य जिनके साथ 928 पुरुष थे. 9 इनका प्रधान जिक्री का पुत्र योईल था और हस्नुवा का पुत्र यहुदा नगर के प्रधान का नायब था 10 फिर याजकों में से योयारीब का पुत्र यदायाह और याकीन, 11 और सरायाह जो परमेश्वर के भवन का प्रधान और हिलकियाह का पुत्र था यह मशुलाम का पुत्र, यह सादोक का पुत्र, यह मरायोत का पुत्र, यह हीतू का पुत्र था, 12 इनके 822 भाई जो उस भवन का काम करते थे, और अदायाह, जो यरोहाम का पुत्र था, यह पलल्याह का पुत्र, यह हमसी का पुत्र, यह जकर्याह का पुत्र, यह पशहुर क पुत्र यह मल्किया का पुत्र था, 13 इसके 242 भाई जो पित्रों के घरानों के प्रधान थे, और अमशे जो अज्रेल का पुत्र था, यह हजई का पुत्र, यह मशिलिमोत का पुत्र, यह हिम्मिर का पुत्र था, 14 इनके 128 शूरवीर भाई थे और इनका प्रधान हद्गदो पुत्र जब्दियल था। शम्मू का पुत्र और गालाल का पोता और यदूतूं का परपोता था। 22 जो लेविय यरुशलिम में रहकर परमेश्वर के भवन के काम में लगे रहते थे। उनका मुखिया आसाप के वन्ष के गवयों में का उजजी था। जोबानी का पुत्र था, यह हशब्याह का पुत्र, यह मतन्याह का पुत्र और यह हशब्याह का पुत्र था। 23 क्यूंकि उनके विशय राजा की आग्या थी और गवेयों के प्रतिदिन के प्रयोजन के अनुसार ठीक प्रबंध था 24 प्रजा के सब काम के लिए मशेजबेल का पुत्र पत्याह जो यहुदा के पुत्र जेरह के वन्श में था वह राजा के पास रहता था 25 बच गए गाव और उनके खेत अतख कुछ यहुदी किर्यतरबा और उनके गाव में कुछ दीबोन और उसके गावों में कुछ यकपसेल और उसके गावों में रहते थे 26 फिर येशु, मुलादा, बेतपेलेत, 27 हसरशु और बेरशेबा और उसके गावों में 28 और सिकलग और मकोना और उनके गावों में 39 एनिम्मोन, सोरा, गिर्मूत, 30 जानोह और अदुलाम और उनके गावों में लाकिश और उसके खेतों में, एजेका और उसके गावों में वे बेर्शेबा से लेहिन्नम की तराई तक देरे डाले हुए रहते थे। 31 बिन्यामीनी गेबा से लेकर मिकमश, अया और बेतल और उसके गावों में 32 अनातोत, नोब, अननिया, 33 हासोर, रामा, गितैम, 34 हादीद, सबोईम, नबललत, 35 लोद, उनों और कारीगरों की तराई तक रहते थे। 36 यहुदा के कुछ लेवियों के दल बिन्यामीन के प्रांतों में बस गए। अध्याय बारा, याजकों और लेवियों की सूची एक जो याजकों और लेविय शालतेल के पुत्र जरुबाबेल और येशु के संग यरूशलेम को गए थे, वे ये थे सराया, इर्मया, हेज्रा, दोह मर्या, मल्लूक, हक्तूश, तीन शकन्या, रहुम, मरेमोत, चार इद्दो, गिन्नतोई, अभिया, पांच मियामीन, येशु के दिनों में याजकों और उनके भाईयों के मुख्य मुख्य पुरुश, ये ही थे, आठ फिर ये लेविय अगए, येशु, बिन्नुई, कद्मील, शेरेबिया, यहुदा और वह मतन्या, जो अपने भाईयों समेत धन्यवाद के काम पर ठहराया गया था, नौ उ येशु के सामने अपनी अपनी सेवकाई में लगे रहते थे। तेरह एजरा का मशुल लाम, अमर्याह का यहोहानान, चौदर मल्यूकी का योनातान, शिबन्याह का योसेप, पंदरह हारीम का आधना, मरायोत का हेलकई, सुलह इद्दो का जकर्याह, गिन्नतों का मशुल लाम, सत्रह अभियाह का जिक्री, मिन्यामीन के मुध्याह का अठारह बिलगा का शम्मू, शमायाह का यहोनातान, उन्नीस योयारीब का मत्तने, यदायाह का उजजी, बीस सल्ले का कल्य, आमोक का एबेर, 21 हिलकियाह का हशब्याह, और यदायाह का नतनेल याजकिय और लेविय घरानों की सूची 22 एल्याशीब, योयादा, योहानान और यद्दू के दिनों में लेविय पित्रों के घरानों के मुख्य पुरुषों के नाम लिखे जाते थे, और दारा फार्सी के राज्यमें याजकों के भी नाम लिखे जाते थे 23 जो लेविय पित्रों के घरानों के मुख्य पुरुष थे, उनके नाम एल्याशीब के पुत्र योहानान के दिनों तक इतिहास की पुस्तक में लिखे जाते थे 24 लेवियों के मुख्य पुरुष ये थे, अर्था थशब्याह, शेरेब्याह और कद्मील का पुत्र येशु और उनके सामने उनके भाई पर मेश्वर के भक्त दावद की आग्या के अनुसार आमने सामने स्तुती और धन्यवाद करने पर नियुक्त थे 25 मक्तन्या, बकबुक्या, ओबया, मशुल्लाम, तल्मोन और अक्कूब फाटकों के पास के भंडारों का पहरा देने वाले द्वारपाल थे 26 योयाकीन के दिनों में जो योसादाक का पोता और येश्यू का पुत्र था और नहेमिया अधिपती और एजरायाजिक और शास्त्री के दिनों में ये ही थे 27 यरूशलिम की शहरपिनाह की प्रतिष्था के समय लेविये अपने सब स्थानों में ढूंढें गए कि यरूशलिम को पहुंचाए जाएं जिससे आनंद और धन्यवाद करके और जांच, सारंगी और वीना बजाकर और गाकर उसकी प्रतिष्था करें 28 यरूशलिम के चारों और के देश से और नतोपातियों के गावों से, 29 और बेद गिलगाल से और गेबा और अजमाबेद के खेतों से इकठे हुए यूँकि गवेयों ने यरूशलिम के आसपास गाव बसा लिये थे 31 तब मैंने यहुदी हाकिमों को शहर पर चड़ा कर दो बड़े दल ठहराए, जो धन्यवाद करते हुए धूमधाम के साथ चलते थे इन में से एक दल तो दक्षन की ओर, अर्थात कुराफाटक की ओर शहर पनाह के उपर उपर से चला, 32 और उसके पीछे पीछे ये चले, अर्थात होशाया, और यहुदा के आदे हाकिम, 33 और अजरिया, एजरा, मशुलाम, 34 यहुदा, बिन्यामीन, शमाया, और यर्मया, 35 और याजकों के कितने पुत्र तु रहिया लिये हुए, अर्थात जकर्याह जो योहानान का पुत्र था, यह शमाया का पुत्र, यह मतन्या का पुत्र, यह मीकाया का पुत्र, यह जककूर का पुत्र, यह आसाप का पुत्र था, 36 और उसके भाई शमाया, अज्रेल, मिल्ले गिल्ले, माय, नतनेल, यहुदा और हनानी परमेश्वर के भक्त दाउद के बाजे लिए हुए थे और उनके आगे आगे एजरा शास्त्री चला 37 ये सुताफाटक से हो सीधे दाउदपुर की सीवी पर चाड़ शहरपनाह की उंचाई पर से चल कर दाउद के भवन के उपर से होकर पूरब की ओर जलफाटक तक पहुँचे 38 धन्यवाद करने और धूमधाम से चलने वालों का दूसरा दल और उनके पीछे पीछे में और आधे लोग उनसे मिलने को शहरपनाह के उपर उपर से भर्थों के गुमध के पास से चोड़ि शहरपनाह तक 49 धन्यवाद करने वालों के दोनों दल और में और मेरे साथ आधे हाकिम परमेश्वर के भवन में खड़े हो गए 41 और एल्याकीम, मासेया, मिन्यामीन, मीकाया, एल्योहने, जकर्याह और हनन्याह नामक याजेक तुरहिया लिये हुए थे 42 मासेया, शमाया, एल्याजार, उज्जी, यहोहानान, मल्किया, एलाम और एजेर खड़े हुए थे और गवये जिनका मुखिया यिज्रियाह था, वह हुंचे स्वर से गाते बजाते रहे। 43 उसी दिन लोगों ने बड़े-बड़े मेलबिली चड़ाए और आनंद किया क्योंकि परमीश्वर ने उनको बहुत ही आनंदित किया था। स्त्रियों ने और बाल बच्चों ने भी आनंद किया। यरूशलेम के आनंद की ध्वनी दूर-दूर तक फैल गई। उपासना आदी का प्रबंद। 45 इसलिए वे अपने परमीश्वर के काम और शुधता के विशय चौकसी करते रहे और गवये और द्वारपाल भी दावद और उसके पुत्र सुलेमान की आग्या के अनुसार वैसा ही करते रहे। 46 प्राचीनकाल, अर्थात दावद और आसाप के दिनों में तो गवयों के प्रधान थे और परमेश्वर की स्तुती और धन्यवाद के गीत गाय जाते थे। 47 जरुबबाबेल और नहेम्याह के दिनों में सारे इस्राइली, गवयों और द्वारपालों के प्रति दिन का भाग देते रहे और वे लेवियों के अंश पवित्र करके देते थे और लेविया हारून की संतान के अंश पवित्र करके देते थे। अध्याय 13. गैर यहुदियों से अलगाव एक उसी दिन मूसा की पुस्तक लोगों को पढ़कर सुनाई गई और उसमें यह लिखा हुआ मिला कि कोई इम्मोनी या मौाबी परमेश्वर की सभा में कभी न आने पाए दो क्यूंकि उन्होंने अन्न जल लेकर इस्राइलियों से भेंट नहीं की वरन बिलाम को उन्हें शाप देने के लिए दक्षिना देकर बुलवाया था तो भी हमारे परमेश्वर ने उस शाप को आशीश में बदल दिया तीन यह व्यवस्था सुनकर उन्होंने इस्राइल में से मिली जुली भीर को अलग-अलग कर दिया नहें मियाह के सुधार चार इस से पहले एल्याशी व्याजक जो हमारे परमेश्वर के भवन की कोट्रियों का अधिकारी और तोब्ययाह का संबंधी था पांच उसने तोब्ययाह के लिए एक बड़ी कोट्री तैयार की थी जिसमें पहले इन्नबली का सामान और लोबान और पात्र और अनाज नए दाखमधू और टिटके तेल के दश्मांश जिन्ही लेवियों, गवेयों और द्वारपालों को देने की आग्या थी रखी हुई थी और याजकों के लिए उठाए हुई भी इट भी रखी जाती थी चह परंतु मैं इस समय यरुशलिम में नहीं था क्योंकि बैबिलोन के राजा अर्तक्षत्र के 32 में वर्ष में मैं राजा के पास चला गया फिर कुछ दिनों के बाद राजा से चुट्टी मागी साथ और मैं यरुशलिम को आया तब मैंने जान लिया कि अल्याशीब ने तोब्यया के लिए परमेश्वर के भवन के आंगनों में एक कोट्री तयार कर कैसी बुराई की है आठ से मैंने बहुत बुरा माना और तोब्यया का सारा घरेलू सामान उस कोट्री में से फेक दिया नौ तब मेरी आग्या से वे कोट्रिया शुधकी गई और मैंने परमेश्वर के भवन के पात्र और अन्नबली का सामान और लोबान उनमें फिर से रखवा दिया दस फिर मुझे मालूम हुआ की लेवियों का भाग उन्हें नहीं दिया गया है और इस कारण काम करने वाले लेवियों और गवयों अपने अपने खेत को भाग गए हैं ग्यारह तब मैंने हाकिमों को डांट कर कहा परमेश्वर का भवन क्यूं त्यागा गया है फिर मेंने उनको इकठा करके एक-एक को उसके स्थान पर नियुक्त किया बारह तब से सब यहूदी अनाज, नए दाखमदू और टटके तेल के दश्मांश भंदारों में लाने लगे तेरह मेंने भंदारों के अधिकारी शेलिम्याह याजक और सादोक मुन्शी को और लेवियों में से पदायाह को और उनके नीचे हनान को जो मत्तन्याह का पोता और जक्कूर का पुत्र था, नियुक्त किया, वे तो विश्वा से युग्य गिने जाते थे और अपने भाईयों के मध्यब बांटना उनका काम था 14 है मेरे परमेश्वर 15 है मेरे यहुदा में बहुतों को देखा जो विश्वाम दिन को होदों में दाक रॉनते और पूलियों को ले आते और गधों पर लागते थे वैसे ही वे दाक मधू, दाक, अंजीर और भाती-भाती के बोज विश्वाम दिन को यरूशलेम में लाते थे तब जिस दिन वे भूजन विस्तू बेचते थे, उसी दिन मैंने उनको चिता दिया सोलह फिर उसमें सोरी लोग रहकर मचली और भांती-भांती का सौदा ले आकर यहुदियों के हाथ यरुशलिम में विश्राम दिन को बेचा करते थे सत्रह तब मैंने यहुदा के रईसों को डांट कर कहा, तुम लोग यह क्या बुराई करते हो, जो विश्राम दिन को अपवित्र करते हो अठारह क्या तुम्हारे पुर्खा ऐसा नहीं करते थे, और क्या हमारे परमेश्वर ने यह सब विपत्ती हम पर और इस नगर पर न डाली तो भी तुम विश्राम दिन को अपवित्र करने से इस्राइल पर परमेश्वर का क्रोध और भी भड़काते जाते हो 19 अतर जब विश्रामवार के पहले दिन को यरूशलिम के फाटकों के आस्पा संधेरा होने लगा, तब मैंने आग्यादी कि उनके पल्ले बंद किये जाएं और यह भी आग्यादी कि वे विश्रामवार के पूरे होने तक खोले न जाएं तब मैंने अपने कुछ सेवकों को फाटकों का अधिकारी ठहरा दिया, कि विश्रामवार को कोई बोज भीतर आने न पाए 20 इसलिए व्यापारी और भांती-भांती के सौदे बेचने वाले यरूशलिम के बाहर दो एक बार ठहरे 21 तब मैंने उनको चिता कर कहा, तुम लोग शेहर पिनाह के सामने क्यूं टिकते हो यदि तुम फिर ऐसा करोगे तो मैं तुम पर हाथ बढ़ाऊंगा इसलिए उस समय से वे फिर विश्रामवार को नहीं आए 22 तब मैंने लेवियों को आग्या दी कि अपने अपने को शुधा करके फाटकों की रखवाली करने के लिए आया करो ताकि विश्राम दिन पवित्र माना जाए हे मेरे परमेश्वर, मेरे हित के लिए यह भी समरन रख और अपनी बड़ी करुना के अनुसार मुझ पर तरस्खा 23 फिर उनी दिनों में मुझको ऐसे यहुदी दिखाई पड़े जिन्होंने इश्डोदी, अम्मोनी और मुआबी स्त्रिया ब्याहली थी 24 उनके बच्चों की आधी बोली इश्डोदी थी, और वे यहुदी बोली न बोल सकते थे, दोनों जाती की बोली बोलते थे 25 तब मैंने उनको डाटा और कोसा, और उनमें से कुछ को पितवा दिया और उनके बाल नुच्वाए, और उनको परमेश्वर की यह शपत खिलाए, हम अपनी बेटियां उनके बेटों के साथ ब्याह में न देंगे और न अपने लिए या अपने बेटों के लिए उनकी बे अब ही था, और परमेश्वर ने उसे सारे इस्राइल के उपर राजा नियुक्त किया, पर अंतु उसको भी अन्यजाती स्त्रियों ने पाप में फंसाया 27 तो क्या हम तुम्हारी सुनकर ऐसी बड़ी बुराई करें की अन्यजाती की स्त्रियों से विवाह करके अपने परमेश्वर के विरुद्ध पाप करें 28 एल्याशीब महायाजक के पुत्र योयादा का एक पुत्र, होरोनी संबललत का दामाद था, इसलिए मैंने उसको अपने पास से भगा दिया 29 हे मेरे परमेश्वर, उनको स्मरन रख, क्योंकि उन्होंने याजकपद और याजकों और लेवियों की वाचा को अशुद्ध किया है 30 इस प्रकार मैंने उनको सब अन्यजातियों से शुद्ध किया, और एक-एक याजक और लेविय की बारी और काम ठहरा दिया 31 फिर मैंने लकडी की भेंटले आने के विशेश समय ठहरा दिये और पहली-पहली उपच के देने का प्रबंध भी किया हे मेरे परमेश्वर, मेरे हित के लिए मुझे स्मरन रख